लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्टानी बागियों को खत्र कर दो और पंडितों को निकाल बहुत करो मिस्टर अफसर ये सारे प्रूफ तुम्हारे अगेंस इंडिया ने हमें बेजा है कि तुम्हारा कंट्री कश्मीर में डर्रीजम पहला रहा है लेकिन सर आप तो अच्छी तरह से जानते हैं कि कश्मीर को तोड़ने का खाब हम 1947 से देख रहे हैं और खुदा की कसम उस मुल्क ने बंगला देश बना कर हमारे सीने में बदले की आग बर दी है कल तक ये बात सिर्फ हम को पता था मगर आज पूरा वर्ड को मालूम हो गया है हम पर प्रिशर आ रहा है कि तुम्हारा कंट्री को एक तरहरीस कंट्री डिक्लियर किया जाए अगर ऐसा हुआ मिस्टर अफजल तो हम तुम्हारा कंट्री को हिल्प करना बंग कर देगा ये आप क्या कह रहे हैं सर हमने तो आप ही के बरों से दुश्मनी मोल ली थी अगर आपने ऐसा किया तो हम तो बर्बाद हो ही जाएंगे और आपका भी कश्मीर में फौजी अड़ा बनाने का प्लैन अदूरा रह जाएगा आप फिक्र मत कीजे सर मेरे पास एक और प्लैन है हिंदुस्तान का एक बहुत खतरनाक मुझरिम है जगराज जो इस वक्त वहां से फरार है लेकिन उसके जर्म और गुनाहों की जड़े हिंदुस्तान के हर शहर में फैली हुई है वहां के कितने ही लीडरों की तक्दीरें वो बनाता और बिगारता है वो हमारे लिए बहुत ही काम का आदमी थाबित हो सकता है लेकिन वो इस वक्त भे कहां ही जिस मिस्टर जगराज हलो मिस्टर जगराज हाव डूए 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 यह तुम क्या कर रहो यह इंडिया का एक स्पाय है तनखाज जरूर यह उनसे लेता है लेकिन काम हमारे लिए करता है गांधी के देशवाले इसे घास पूस खिलाते है और इसे शौक पकरे खाने का है जो हम बोरा करते हैं क्योंकि इसने हमारी जान बचाई थी ओके मिस्टर चैकराज ओके हम तुम से साउदा करना चाहते हैं बट अखेले में अब बोलो क्या चाहते हो हम कश्मीर को इंडिया से जुदा करना चाहते हैं ताकि तुम वहां हुकूमत कर सको और तुम वहां अपना फौजी अड़्दा बना सको उसी तरह मैं भी वहां अपना हेड़कोर्टर बनाना चाहता हूँ ताकि इंटरपोल मेरी तरह वांक उठा के भी न दिख सके ओके हमें मन्जूर है इंडिया को कैसे डिवाइट करोगे इंडिया आज सारा हिंदुस्तान थर्म और मख़ब के पारूद पर टिका है एक जूदी सी चिंगारी लगाने की जरुवत है बाहु लेकन भाई इस चिंगारी से पूरे हिंदुस्तान को आग लगाने के बदले हमें क्या मिलेगा सिर्फ कश्मीर में एक छोटा सा अड़ा जोगा इंडिया ने अंग्रेजों को क्या दिया था बिजनिस करने के लिए एक छोटा सा अड़ा और अंग्रेज इंडिया के मालिक बन बैठे समझ गया भाई कभी मत भूल डिवाइड एंड रूल अट्टे पे बैठ कर इधर हिंदु मुसल्मान का दंगा कराएंगे और उधर सिया सूनी का पव्ला इससलिए मैं तुझे इंडिया भेज रहा होगा जितना बड़ा तंदा, उतना बड़ा दंगा झाल! अपन। यहिला बड़ा एंग मुना... मुना मेर पर्जे मुना.... मुना मेर परिजड रहां कर दो ज्रकता कर दमना मैं ग्का तो रूल धियार ग्ज! हुआ है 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 लुक जाहू है ही जिस्म भी इतना कमझोर नहीं हुआ है कि दो चाहर नाज कि वार बड़ताच ना कर सके इसने अंग्रेजों की सेकड़ो लाठिया खाई है मगर उन लाठियों में और हिल लाठियों में एक फर्क सरूर है कि अंग्रेजों की लाठिया जिस्न पर पड़ा करती थी और तुम्हारी लाठिया सिदे दिल पर पड़ती है पादो एक दूसरे काखून तो गडाले लोग दूसरों के सर और बता जो सारी दुनिया को कि मुल्क के दो टुकड़े होने के बावसूत हमने कोई सबक हाचिन नहीं किया अरे हम लोग गुलाम रहने की यादि है हमें अजादी रास्ते ही आती मुल्क की एक तारास्ते ही आती अरे अरे चलाओ लाठिया चलाओ लाठिया रुक जो गए चलाओ लाठिया चलाओ लेकिन बाबा हिंदू होने हमारी मज्जी तोड़ी है हमारे भी तो कई मंदिर तोड़े गए है बाबा तुम कौन हो हिंदू हो तुनर जन को मानते हो न अगर तुम्हें यह पता लग जाए कि तुम पिछले जनम में मुसल्मान थे तो क्या आज अपना ध्रम बदल कर मुसल्मान हो जाओगे नहीं क्यों कि तुम्हारे लिए जो आज है वही सच है और निया जिस मस्जद के लिए तुम खून बहाने के लिए आए हो कभी गयत हैं वहां सालों से वहां कोई नमास तक अदा करने के लिए नहीं गया और उसी के लिए कतले आम खून खराबा अरे सच तो यह है कि ना तुम मस्जिद से मुहबत है और ना तुम्हें मंदर से प्यार तुम लोग तो वह भटके हुए इंसान हो जिनका सहारा लेकर शैतानी दिमाग अपना खेल खेला है लेकिन हमारे लीडर तो उसे जिहाद कहते हैं और हमारे लीडर इसे धर्मयुद्ध कहते हैं तहां है तुम्हारे जिहाद वाले लीडर और धर्मयुद्ध वाले नेता उन्हें बुला कर पूछो कि इस मासूम ने किसी धर्मया मजभ का क्या भी घाड़ा था इसकी मौत से इश और खुश होगा या ला अरे उपर वाले ने तो तुम्हें इंसान बनाया था जिस दुन लेकिन कुछ मौका परस्त नेताओं के बहकावे में आकर अशे तुम लोगों ने उसके अर्मानों का ही खुन कर डाला नेता वो होता है जो प्यार के रोश्णी पहलाता है नफ्रत का अंधेरा नहीं नेता वो होता है जो देश को बचाने के लिए खुद अपने सीने पर गोली खाता है मगर आज के कुछ नेता गोली नहीं खाते हैं नहीं खाते हैं वो गोली वो रिश्वत खाते हैं तलाली खाते हैं यहां तक की चानवरों का चारा तक खा जाते हैं ऐसे लोगों के बहकावे में आकर तुम लोग एक दूसरे का गला काड रहे हो दिक्कार है तुम लोगों पर दिक्कार है इस देश की मिट्टी को शहीदों ने अपने खून से सीचा था जो हिंदू भी थे और मुसल्मान भी क्या धर्म और मजभब के नाम पर तुम लोग उनकी दी हुई कुर्बानी को बाच सकते हो बाबा आप ने शेहर को बहुत बड़ी बर्बादी से बचा लिया है महादेव अगर देश का हर नेता तुम्हाई तरह सोचने लगे न तो हिंदुस्तान में खून की नहीं दूद की नदियां बहने लगे हाजी शाब हाजी शाब हाजी शाब अरे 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 तुम गगू जो पैसों की खातिराज तक दूसरों का घर भूगता रहा लेकिन आज जब इसी आज में खुद का घर जल गया तो बर्दाश ने कर सका हाजी शाब आज मैं आपके साबने सचाई पेश करने आया हूँ जिन लोगों ने बाम ब्लास्ट किया उन में से एक मैं भी हूँ लेकिन ये सारे काम करवाने वाला आपी का खास शागिर्द महादेव है बोल तुझे यहां भेजने की किस की चाल है किसी की नहीं हाजी साब किसी की चाल नहीं है मैं तो खुद अपनी चाल का शिकार हो गया हूँ खुद अपना घर बरबाद कर बैठा हूँ मेरा इकलोता बच्चा इस दंगे में मारा गया अब देदेगी में चीने का कोई मकसद ही नहीं रहा यह क्या क्या तुम लेगा इनने जहर पी लिया आजी साब आप शायद आपको मेरी बात पर जखी आएगा आजी साब इसमें इसमें महादेव के खराब सबूत रहे इसे रोकी इसे रोकी वोना वो देश को बरबाद बढको फसे खराब परत कर अजी आएडικά कर दो फसे आज़ में तो है! कर दो! कर दो! पैल! लोगा आप यहां मुझे तुमसे कुछ जरूरी बातें करनी है क्या बात मुझे तुमसे अकेले में बातें करनी है आये लेकिन सर तुम लोग जा ट्राइवर को सिकरोडी के साथ भेज़ दू अब बहुत परिशान नजर आ रहे है मैं पूष्ता हो कि शहर में बंबलास किस ने करवाया था हाजी बाबा मैं नहीं जानता he मैं पूस्ता ओपि शेर में बंपलास किस ने करवाया था जो ने ही तो मैं पूस्ता ओपि तंगा करने में किसा हाथ था मह पूस्ता रहा हूं हाजनी बाबा walks कि रामजादे मेरे साथ इतना बड़ा धोखा चीफ मिनिस्टर बनने के लिए तू ने इतनी मासूम जंदिया ले ली भाई भाई के दिल में नफरत पैदा करने की कोशिच की तू नहीं जानता इस देश की मिट्टी धोखे बाजो को पार्दार्श नहीं करते हैं कि अगर यह बुझा तो बड़ा कातरनाक निगला अगर तुमने आते यह तो मुझे बर्बाद करते ता मादेव अगर यह देश कांदी पैदा करता है तो उसे खतम करने वाला भी यहीं पैदा होता है पहादेव तरे उन्हाओ का कच्छा चिट्टा अगर प्रस्टा आत्मी के पास रहे चुलाएं परी मौत की खबख मिलते ही और तरह पार्दा पाउच्त कर देगा कर दो अगर इनोंने 48 घंटे निकाल दिये तो समझ दीजे खत्रा ठल गया डॉक्टर उन्हें किसी भी हालत में बचाना होगा किसी भी हालत में सर हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही है सर शेहर में तरह तरह की अफ़ाएं फैदा जा रही है कुछ लोगों ने ये बात थेला दी है कि बाबा को मारने वाले हिंटू है जिसकी वज़े से लोगों में बहुत गर्मी है दंगा कभी भी भड़क सकता है स्पी अब फाइब फैलाने वालों को फोरण अरेस करो ओके सर डॉक्टर आप स्पी साहब कमिशनर साथ के साथ जाकर एक प्रेस रिलीज दीजिए और कहें कि यह मेह जैकात्सा था बाबा खत्रे से बाहर है ओके सर ओके इस्टा नहां सब ठीक है तुम हाजी बाबा से मिलने जुले वालों पर नज़र रखो ताकि हम उस आदमी तक पहुं सके जिसके पास सबूतों की फाइल है बाहर नगज कर दो झाल झाल हरामी साला डिब्बे वाला वो कट में मेरे मुझे गाली निकलवाता है कैसा मस्ती में जारे लाए हलकट ना शकल ना अकल ले दे के बस एक साइकल उसी पे सांड के माफिक बैठा दुनिया भर को डिब्बा पहुंचाता है और अब उनको दिन रात जलाता है जलत मुसाफिर हम कर दूंशां, 북한 हम कंदु एंटि मां घुजाएंक है बहल के, ख Web भैंऊ, अरे हैं पहली पुझाबत हू, आरे हम अकपने मिर्बल नहीं मैं बनाता है ये जो doğru, बाई हम्ने काही धुकरावत हम तो अरे पेरों की जूती है हम तो अना नाही रह सकाो यह कहो तो आह है को उन्ण हम तो नाही पहचानत हो नाही हम तो औरी ज़ुरू म जद्धा, बाई म भाई मुगले आजब अभी जास्ती नाटक नए क्या जास्तिनाटक नई साला एड़ा बनके पेड़ा कहता है तिदा घर लेकिना अपने पाइपुपु अरे काहे घर ले जाए हम तो कुवारे हैं का का पच्चन का हम दैज के ले क्या ही है फिलो संभालो अपने लाटन का अरे इका जबर जस्ति है वालदार साहिब यह हमका अब कहो कभी देखे तक नहीं है फुलवा हा फुलवा हमका हाथ मतलगा ना फुलवा हाँ हवलदार साहिब कर रात हमसे ही चुम्मा मांगे रहे और हम इंकार कर दिये तब से हमसे जरा ख़पा है जूट चलो गुस्सा ठूग दो जितना चाहे चुम्मा लेलो और घर चलो ठूठकरों ना यह अमरे बच्चे हैं और ना यह अमरे जोरू इसब जूट है यह जूट है यह सब जूट यही सब जूट है यह तो और कमरीया को आ 가지고 का निषान जाण मातावत है जो बच्पन मा माजाने है और जवानी मा जोरू का क्यूं बताए दे बताए दो आप नाहीं बच सकते भाईया तो चलो उठाए दो पजामा चलो चलो उठाए दो हाँ उठा पैजामा उठाएगा तो सेंसर गोट काटेगा जल बचले को उठाओ और पाएकों को घर लेगे जास अंतो घर ले जाओ नहीं तो मारेगे बच्चुआ का नाम है तोहार गोविंटा और तोहार चांकी अरे आखे का है दिखाए वो थो चंकी मंकी काली-पिली फोगर्ट में आदा घंटा खराप किया गोविंदा जंकी गोविंदा ममी ममी हम यहां है कहां अरे तुम लग यहां क्या कर रहे है ममी ममी आंटी में है ना यह लाली पाप के बदले अंकल को अब्बु कहने को बोला तो हमने बोल दिया सॉरी यह बच्चे बड़े नटखट है चौकलेट के लिए कुछ भी कर सकते हैं चलो बच्चो अरे हट देखा लोगो इस चुडेल को अरे राम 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 क्या जमाना आ गया है अरे इससे देखकर तो हम भी दोगा खा गये थे अरे यह कैसी लड़की है क्या लड़की है किसी शाने ने कहा है कि प्यार और मारवारी में सब चलता है अरे अकबर वह तो अपनका दिल तेरे पर आ गया वे परना अपने इस लंबू को भी आख मारे ना तो वह भी फिसल के गिर जाए अरे लंबू फिसल सकता है हम ना ही हम अकबर है कि ये मौसम है रंग विरंगा ये मौसम है रंग विरंगा करोंगी जब के दंगा आज नहीं छोड़ोंगी तुझको लोंगी प्यार का पंगा ये मौसम है रंग विरंगा करोंगी जब के दंगा अरे हम काशी का अकबर हूँ का पहती है जहां पे गंगा खाट खड़ी कर दूँ उसकी जोलेगा हमसे पंगा प्यार नहीं करता तू मुझको तू है जब नहीं नहीं अरे प्यार नहीं करता तू मुझको तू है जब नमूना मज़ा सभी आता है जब पनवा में लग जाए चूना समझ ले गुझे में है भाईया समझ ले हाँ समझ ले गुझे में है भाईया जब खैनी को पांके तोड़के रख देगा जोरी तेरी नकरे के टाके ये मौसम है रंग विरंगा करूंगी जब के तंगरा आज नहीं छोड़ूंगी तुझको लूंगी प्यार का पंगा पर तेरा जादू नहीं चलेगा संजीगा तेरा जादू नहीं चलेगा निम्बुआ नाहीं चड़ो पर प्यार की भासा हम ना समझू पीछा हम राच छोड़ो अरे जा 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 इन आखों में लगानिया है तेरे नाहीं चलेगा छेल भबल बान देगा किस दिन दिन जुल्फों में गजरा अरे आ आ आ आ आ जा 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 हम काशी का अगबर हूं हाँ हम काशी का अगबर हूं पहती है जहां पे गंगा खाट खड़ी कर दूं उसकी जो लेगा हमसे पंगा अर जा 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 खट ये मासम है रंग विरंगा करूगी ज़ंके तंगा आज नहीं छोड़ूँगी तुझको लोंगी त्यार का पंगा एबिएगोर इसानगी आपने जाया बान! जाएगोररर वही आपने! जाइगोर्धर और जाओंते खोर्च पर्टारर्ः राकॉर्ट आपने! माबा, गारी पिकरी नंजरकी, सब अभीतक कोया नहीं? अचलने उन्छे कर अब दिते हैं! जिसने भी आडियक्ट से भरी उस गाड़ी को बाहर से यहां समगल किया है वो कभी न कभी जरूर आएगा और जब वो आएगा तो हम उसे रंगे हाथों के रिफ़तार कर लेंगे सिर्फ एक गड़ी बस सिर्फ एक गड़ी हाथ आगई तो जन्जीर बन जाएगी प्रदेश को तबाह करने वालों की तबाही शुरू हो जाएगी पेलट वो घड़ी जादा दू नहीं ए curs उड़ी मैम उसे रिफ़ी जलत जलत шьो जलत जलत गदसारण/. जुकिञे जुकी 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 जुकी! आपको संभाल नहीं पाती घर क्या संभालेंगे अनीता थांक यूँ अरे यह क्या कर रहे हैं आप लोग ले रहे हैं ओ मडम लिफ ली नहीं चाहती लिफ्ट मांगी जाती है जी नहीं लड़की होने का यही तो एक एडवांटेज है हमें कुछ मांगना नहीं पड़ता सब कुछ अपने आप मिल जाता है अरे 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 हम पहले ही डांस जी असल से ठके हुए हैं और क्यों डांस करवा रहे हूं ऐसे भी क्या आफ़त आ गई आफ़त नहीं मैडम मेरे ससुलाल वाले क्या ससुलाल वाले मगर वो तो पुलिस है यही तो मेरी शादी करवाना चाते हैं पुलिस वालों को तुम्हारी शादी से क्या लेना देना लेकिन मेरे चाचा को तो है चाचा उसी ने तो मेरे पीछे पुलिस लगवाई है क्यों एक कसाई के हाथों मेरा सौधा कर दिया ककाई आमीन लड़की का बाप लेकिन मैंने भी फैसला कर लिया है कि अगर मैं शादी करूँगा तो अपनी पसंद की लड़की से ही करूँगा तुम तुम्हारी हिम्मत कैसे हमें लिफ्ट देने की लेकिन मैडम लिफ्ट तो आपने ही मांगी थी शुट आप एंड चेस्ट अप्दे कार आई से तुम इसे जानती हो पिछले मैंने फूलों के एक्जेबिशन में गई थी भही टकरा गया था यह लुच्चा लफंगा लोफर बदमाश तपसे काटे की तरह चुपता रहता है अरे ओ मैडम जिस दिन ये काटा सच मुझ चुप गया ना उस दिन सिर्फ आई लव यू की चीक सुनाई देगी शुट आप वेल्कम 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 क्या चीज आया है तू बोड़े ब्यूटिफल कार अब उनको पूरा भरोसा था ब्रदर के तुम जरूर सक्सेस्पुल होईंगा मगर पिंटो भाई पताने कैसे अचानक पुलीस आ गई बड़ी मुश्किल से बचकर आया हो यार अरे वह इस तो तुम्हारा खूबी है ब्रदर और हमारे धंदे का एक्जाम जिसमें ऑल्वे अधिया का लोग तुम्हारे पीछे रहता है ये लो व्रदर ये लो ये लो तुम्हारा शेयर तैंक यू कि अ पिंटो इस लड़के में बाद खूबी आए चालाक है उनरमंद है और सबसे बड़ी खूबी क्या है मालूम है इंडियन सेंटीमेंटल जिस तरह हम चाबी से गाड़ी स्टार्ट कर सकते हैं ताले खोल सकते हैं उसी तरह सेंटीमेंट की चाबी से हम जब चाहें इसको न चाह सकते हैं बाद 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 क्या बाद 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 कर दो कर दो अरे बिरु तू भाया तू अरे बोलता का है नाई मुँ माद ही जमाग रखाए का मर्गारे मर्दू दो कसाईयों की तरह पीट है यह तू शुगरे की लाइट होनों गई वर्रा आज तो मेरी डेक बोड़ी आता थी शुक्त आती शुक्त करते अरे बाजु वाले घर मां चोर घुसाया था तो हमका लगा आज हमने घर में घुसाया है अगर आप चोर नहीं है तो चोर की तरह आते क्यों है विए कुछ यसा है ऐसा का काम है तेरा बोल काम बताओ भाईया नहीं तो रोज ऐसी मार पड़ेगी तेरी तो मैं खबरदार हां मैं तेड़ी उंगली से घी निकालता हूं का तेड़ी उंगली से घी सीधी उंगली से काही नहीं निकालते हां हां सीधी उंगली से काही नहीं निकालते काम भी जल्दी हो जाएगा और घर भी जल्दी आ जाओगे अरे सीधी उंगली से घी निकलता है क्या निकाल के द केटबरी देखा कितना रिश्वत खोर है वो इसे जरा से चीज में भी पटा ले अच्छा मैं तो तेरे लिए भी एक सोने की चेन लाया था लेकिन आप रहने दे अरे बीरु भाया अकबर भाया यह आपने अच्छा नहीं किया बीरु भाया को खुद भी पीटा और हमसे भी अरे जितनी जल्दी तुने पाला बतला है उतनी जल्दी कोई नेता पाती नहीं बतलता अरे बीरु इन दुरों ने तेरे खिलाब हमका पट्टी पड़ाई थी अच्छा अभी देखा तुम लोगों को अरे अद्बर तुझे शरम नहीं आती है क्या कभी मुझे मारता है में बच्चों को मारता है एक मिनेट एक मिनेट ये तौफा मैं तुम्हें ईद पर देने की सोच रहा था जिस दिन तौफा मिले उसी दिन इद और उसी दिन दिवाली तु रोज देर से आकर मवाली जोनी भाई एका कर रहे हो अरे हुसन भाई गलती से मिश्टीक हो गया हमें सा गलती से मिश्टीक हो जाते कभी तो गलती से सही किया कर अथी बात है, खीक है शरन्ग दादा नहीं आए, शरन्ग दादा अंतो check आ तो गया, मगर हमेशा की तरह अज फिर लेट, चलो निकालो बनल्ती हैão ले अपनी चॉकुलेट , पकारता है। दादा और दादा सही दादा गिरी करता है, ऐसा कब तक चलता रहेगा। हमेशा, आप हमेशा लेटाते रहेंगे और पेनल्टी मा चकलिट दिखाते रहेंगे। नहीं बेटा हुसेन, आज मेरा आखरी दिन है, कल से मैं टबो का कॉंट्राइक छोड़ रहाँ। जनारधन ये काम संभालेगा बेटा। आप कंट्राइक जनारधन को दे रहे हैं दादा। दादा आप अच्छी तरह जानते हैं, जहांचा उसके कॉंट्रेक्ट है, वो और उसके साथ ही दपो की आर में घरदंदे करते हैं। जरूर उस अधाम घादेने आप पर दबा डॉला होगा और मरने की धंकी भी जरूर दी होगी। मौत से अब कौन डरता है भाई। छिती कटी थी, कट सुटी। फिर बात क्या है दादा, बताइए। क्या बताओं बेटे, तुम सब लोग मेरे बच्चों की तरह हो। कौन बाप चाहेगा कि उसके बच्चों पर आप पताए। अच्छा उसने हमारी धंक्यों दी, हम मर जाएंगे मगर ऐसा नहीं होने जाएंगे। क्या बोला रहे तू, तू क्या नहीं होने देगा। अच्छा ना दनना। चले अधिल ददा मत मारो इसे, मत मारो इसे। ओए, तुने मेरा हाथ पकड़ा। तुने मेरा हाथ पकड़ा। ए, हमरे दादा को काहें मारा। ओए, चुए, तू शेर के सामने खड़ा हो गया है, तुझको ढ़नी लगता है। बूरे आदमी को मारा थो, और खुदका शेर कहा थो, हम काता शिकारी कुटता लागा थो। मात डाला, हमने छोटे भाई का मात डाला। अनको जिन्दा है भाई। अरे इवी कोई चीला है रे छोटू। ना तो रे पे जमीन पर ना तो रासमान पर इतनी छोटी सी जान हमामा। रेलवा से टक्रा सकता था, जमीन से सर भट सकता था, मौत से हाथ मिला सकता था। अरे कितनी बार कहा है अपनी छोटी सी जान को समाल कर रख, गली की कुत्तों से बचा कर रख, पर नहीं किसी भी गदे से बिढ़ जाते, अरे गदा तो गदाई है ना, उकलात मारने की आदत है, मार दिलात। तू इस बच्चे को समझा रहा है, मैंनू गाली दे रहा है। अरे नहीं, नहीं, तो ये गाली देकर खुद की जबान कंदी करनी है का। मगर कच्रा साफ करे खातिर, हाथ तो जरूर गंदा करना पड़ेगा ना। आरेगा न थाफ ये गाली देकर खाति हुआ हुआ है हुआ हुआ है नागा है ऑटाचु है बेस चजिया ओए पंद्या ओए इस मुंडे का क्रिया करम क्ड़ वास्ते इसके बन्नों से इस और नहां तो पूचे हो अधर आधर रहा कर और हां है है कि अधर आधर आधर है अधर दो अधर आप तुझे अक्बर भर्मारेगा देटर अदर्ट! कि देटर्ट! यू एक्बर अच 뉴스 प्रहुछ! कर दो कर दो, कर दो कर दो जिन्दगी अब शुरू चिकलम चिकी चिकी लुरू जिन्दगी अब शुरू रब के चेले है सब और कोई यहां नहीं गुरू काम आना सभी के यही काम है कभी सोचाना जाना का आराम है जिकलम चिकी चिकी लुरू जिन्दगी अब शुरू रब के चेले है सब और कोई यहां नहीं गुरू हर जीते तो होंगे सभी यारो अमीरी में जीने का असली मजा है या फकीरी में कभी किस्मत के चकड में फड़ता नहीं कल होना है जो हम तो डरता नहीं जिकलम चिकी चिकी लुरू जिन्दगी अब शुरू रब के चेले है सब और कोई यहां नहीं गुरू जिकलम चिकी चिकी लुरू लुरू जिन्दगी अब शुरू शुरू गद्दारी जो भी करे हम उसको जीने न दो इस देश की मिट्टी को मिट्टी में मिलने न दो बिना वर्दी का ही इक सिपाही हो हम पोल कर दुश्मनों को ही तोरूंगा दम चिकलम चिक चिक लुरू लुरू जिन्दगी अब शुरू शुरू ए चिकलम चिकी चिकी लुरू लुरू जिन्दगी अब शुरू शुरू रब के चेले है सब और कोई यहां नहीं गुरू काम आना सभी के यहीं काम है कभी सोचाना जाना का आराम है चिकिलम चिकी चिकी लूरू, जिन्दे की अब सुरू, शुरू चिकिलम चिकी चिकी लूरू, जिन्दे की अब सुरू, शुरू रब के चेले है सब, और कोई आहा नहीं गुरू कोई आहा नहीं गुरू, कोई आहा नहीं गुरू अरे पुल्वा मेरे पीछे हावल दार लगवाई प्लीज सम्मालना यार अरे जोदा भाई तू अरे तियारा तो एकदम हुलियाई चे जाल अरे अपने मरत को यह इच पसंद है अरे अवाली अवाली अवाजपन गेली अरे तरह मरत वह चाना अरे उसके जए संबार्दाखी दुनिया में नहीं अच्छा तेरा विंदा चांकी तो ठीक पस क्लास पन साहिब तुम ही थे कसे ओ देवर देवा वो एक चोर अदर भाग आला साला तुसको देखा क्या चोर तिकड़े गला उतर गेले अभी पकड़ता सालिप अरे विरू चलबे बाहर निकल प्या हां गया थांक्यू फुलवा थांक्यू आज तो तुने मज़ा बचा लिया यार अरे कोई बात नहीं चलता है यह रहा तेरा ही नाम तुछ रख यार अप उन इसका क्या करेगा किसको बनाएगा अरे उसी को जिसको तु प्यार करती है जिसको अपन प्यार करता है जैसा तू पुलिस के हाथ नहीं लगता ना वैसा वो भी साला आप उनके हाथ नहीं लगत मेरा यह मतलब नहीं था यार मैं यह कहना चाहता हूं कि तू अपनी कहानी का डिरेक्टर मुझे बना ले और फिर देख अकपर तेरे कदमों में होगा वो के से सुन अरो सुकिया चाचा एक फस्क्लास दुद्वा बनाई दो बहुत ठक गया माच आज कुछ ज्यादा ही कस्त्र थुई कवा अरो तब यह तो च्चा उच्चा खुई कवा अरे सुकिया चाचा नजर नहीं आते हैं अरे चोड़ा देखने गया है मारे लिए तूनकी बिटी आये का हाँ फूलवती नाम है मारा का नाम पसंद नहीं आया के उबात नाहीं नाम कुछ जाना पैचाना सा लागत है मन्ने देखे तो सब यही बोले हैं दूद पनाई दो मलाई भी डाल दू अरो बिना मलाई के दूद कैसा किस्ता लागा मारे हाथ का दूद अरे तोहार दूद पातो भांका नसा है वे फूलवती और मारे में थू तो बड़ी लसीली है रे जो भी तोहार संग्भिया करेगा ना नसे में रहेगा तू करेगा मारे संग्भिया आए महाने थारा कसरती बदन वहांत पसंद है मैं थन्नी रोज नसीला दूद तिला पिलाके थारी सारी ठगान मिटा दूँद अरे क्यों नहीं कर सकता अपुन तेरे को पसंद नहीं क्या अग्बर हमका तो फुल्वा ही फुल्वा लजु रहाथ है यह तो हमार फोटवा लागते रहे तोबर तोबह यह का हुई कवा हमरे संग कोई देख लें तो हमारी जग मिट्टीवा मिल जाई अगबर अरे बीरु पताने किसकी चाल हमका बदनाम करने की अरे बदनाम तू क्या होगा अगबर तेरी इंचिछोरी हरकतों से बदनाम तो हम होंगे ना तू हमका इतना घटिया समझत थे बीरु अरे समझने को बचा ही क्या है अभी अरती बहना तू तो हम पर यकिन करती है कल तक करती ऐब हएे अंmale हम की तो हा रहा हम संब है और पुलवा का हम संखल है न अघाने हो भी सकता है बस अकबर बस बहुत हो कई हम अनाड़ दूथ के दुकान पर तू ही गया था न वह डूद पीया था है दूद पीने के बाद फुल आ के साथ हो थी पैचहारी जिन्दी की तो मिट्टी में मिल गई ना कह रही थी किसी को मूधी खाने के लाइक नहीं रही अरे कौन करेगा पैचारी के साथ चादी अकबर बाप ने बाप यह हमसे कहा हुई गवा फुलुवा कहा है मैंने उसे चोब पाटी की तरफ जाते हुए देखा है जरूर हम आते हो हुए फुलुवा हुलु फुलुवा फुलुवा हुए अप उनके पैस टाइम ने है अच्छा तु अब तक जिन्दा है अरे हमने समझा तु समुन्दर का आदापानी पी चुकी होगी अब तक अरे जल्देवता ने स्विकार नाही किया का जो इन नौटंकी क्र तो हाँ इसी बद्मास और बेसरम चोकरिया को सुईकार करेगा भी कौन अरे महबत करने वालों का जीने का भी स्टाइल होता है और मरने का भी अप उन्स टाइल में मरेगा क्या फुल्वा यह क्यों तुम अग्मादाई रोको इसे अरे यह क्या रोकेगा हुसेन इसको दसीर सच से किलना आता है अरे पीरू तुम सब बड़े भोले हो इसकी चाल नहीं समझ सकते लेकिन हम समझ गए कल सुक्या चाचा की बेटी बनकर हमरे दूद भी नसा मिलाएत रही और फिर हमका बिलाइक मिल करने के खातर किसी लुच्चे फोटोग्राफर के संग हमरी गंदी अरे रुको हुसेन इससुरी तुम लोगन को नरक से भी सताएगी अरे भाईया इटा जरा मजबूती से लगाई दो कई सास लेनी की जगा न रह जाए अच्छा अकपर अपना ख्याल रखना अपन तो तेरे लाइक नहीं था ना लेकिन अपने लिए कोई अच्छी सी अरे चलो लोगों तमासा खतम हुआ मैं तो शर्मानी चाहिए बेचारी ने महबत में जान दे दी और इसका दिल नहीं पिगला अरे चुप अकपर हम यह कभी सोच भी नहीं सकते थे कि एक दिन तुमारा ये रूप हमारे सामने आएगा अब हम दोना इच्छत के नीचे नह नहीं रह सकत छत से पानी डबकता है का तुम कोनी हो हाँ तुम हत्यारे हो अरे हमें काई कुनी हत्यारा बनावत हो अरे उच चुडेल तो हमारे पीचा नहीं जोड़ेगी अभी प्रकट हो जाएगी बन दिवार मा आदमी एक मिनिट से ज्यादा जिन्दा नहीं नहीं सकत अब उन तो एक घंटे का इंतिजाम करके शाने बही या एक मिनट हो गया अक्पर एक मिनुट हो गया अरे अपकी बार तो आप उनके साथ डिरेक्टर है अब तक तो बैचारी बहुश्य चिकी होगी जोग्त इसकार अंदर से तो हसनी की आओज आवात है नहीं यह था हसनी कुछ आख समझ रहते हैं मगर इस सच मुछ हमका प्यार करते हैं ओ फुल्वा अब तो तुझे इसकी लाज तक चुने का हग नहीं आख पर नहीं हम आखे फुल्वा फुल्वा आखे खोलो फुल्वा अगर तो यह कुछ हो गया ना हम जी नहीं सकेंगे सच फुल्वा अगर मैंने किसी परी से की होती ना तो वो भी मुझसे शादी करके शवर्ग ले जाती हनीमून मनाने तो मनाओ ना हनीमून स्वर्ग में रोका किस नहीं ह? दिल ने और दिल मजबूर है वह कहावत है ना दिल लगा गधीसे तो परी क्या चीज है क्या तुमने म मुझे खादीका, मुझे, यू, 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 आप ही बताती ही, तुझे, क्या के दिया, भाग हाँ, हाँ, देखा अनीता, आखिर तुम्हें मेरी महबत पर यकीना ही गया ना, आजाओ मेरी बाहो में आजाओ आई, ये पठ्ठा तो इसी के चक्कर में लगता है, अरे गुरू, अपनी जाद विरादरी में रहना, मेरा खाना क्यों कराब कर रहे हो यार अरे सांट भाई, तुम तो सीरियस हो गए यार, मुझ जैसे हैंसम से नहीं पढ़ रही है, तुम्हारे स्तिंगों पर मर मिटेगी क्या अब तक तो मैं तुछे प्यार से समझा रहा था, लगता है तुछे प्यार की भाशा नहीं जानता हाााााााााा! जेली डा! Nurgh! Biru! Biru, biru, biru hoş miyav? Biru, biru! Biru.. क्वड़िय कर दो दो पिरोड़िय करना थस निया है दिल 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 सम्हाला न जाए हाए क्या करों प्यार का काटा चुभता जाए प्यार का काटा चुभता जाए हाए क्या करों हाए क्या करों दिल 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 हाए क्या करों औरोका मैंनी कितना दिल को पर ये एक न माना बन ही गया है ये मेरा दिल तीरे नजर का निशाना आही गया है ये दिल तुछ पर तुछ पर ही थाना जो भी होगा देखेंगे हम क्या कर लेगा जमाना क्या कर लेगा जमाना तेरे बिना कैसे जीओ जीना हुआ मुश्किल दिल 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 सम्हाला न जाए हाए क्या करों प्यार का काटा चुबता जाए अरे प्यार का काटा चुबता जाए हाए क्या करों हाए क्या करों हाए क्या बाबा आिundhे लाचार को कुछ देदे माई अंधे लाचार के कुछ देदे माई ये लो बापा है अग्बर है मेरा सब पे नजल रखते अरो ससुरे अंदा हुआ है का अपने पे तो नजर रख नहीं सकते दूसरों पे कहा नजर रखोगे लगता है उस ससुरा तो हम पर नजर रखा हुआ था अरे ये भीर कैसी चलो दाखो अरे का हुआ माई लुड हुद लुद कर दोा ही भाला हुद कर दो ए्राइफ लुद कर दो खाहर। लुद ना रोा हुद कर दो खाहर। खट जाओ, खट जाओ, खट जाओ, क्या जुरू सबार हो गया तुम लोगों पर खबरदार, जो कोई आगे बढ़ा तो, खुदा की गसम, मैं ये तलवार उसके सीने में भोग तूँगी तुम लोग इन काफिरों को बचा रहे हो, कौन है काफिर, खुदा के ये मासूम बच्चे, ये बेवा औरत, जो कल तक तुम में से किसी की बहन थी, किसी की भाबी थी, किसी की चाची थी, और किसी की मौसी, और मिया, आज तुम्हारे जिस हाथ में तलवार है, कल उसी कलाई म करने के लिए आगया तो तुम लोग भी आए हो लेकिन इसकी जान लेने के लिए जमाल मिया यकीन नहीं आता कि तुम्हारा खुन कैसे सफेद हो गया तुम्हारी बीवी जब छे दिन के आसिफ को छोड़कर गुजर गई थी तो उसको अपनी चाती का दूद पिलाकर जिन्द करें कि अब्दुमिया तुम इसी बच्चे को अपने कंदे पर बैठा कर कल तक चॉकलेट दिलवाने ले जाते थे नृट कि भूग दो इसके पेट में तलवार और निकाल लो निकाल लो परे भूग दो निकाल लो अबरे चाचा अपने चोकलेट लेलो मेरी मा का चोड़ बीरू, अम्मे अबू नहीं रहे बत रो बीटर, बत रो अकबर, एरे बच्चे बीरू और हुसेन कहा है माई, माई, बीरू माई, माई, तुम भाईयों को मिला कर कहा चली गए थी, माई माई, हमने तुम को कहा कहा नहीं डूड़ना, माई माई, हुसेन माई, माई और वो छोटी सी बच्ची कहा है माई, वो छोटी बच्ची नहीं रही हम का तो छोड़ो, अक्बर भई यार वीरु भईया के भी कान खीज़ेते हैं माई, हाजी भबा कहा है? मैं उन्ही को देखने आया थी, उनका एक्सिडेंट हो गया है एक्सिडेंट? वो अस्पताल में बढ़ती है कहा? डॉक्टर साब, एक्सिडेंट में पेट पर इतना गहरा जखम कैसे लग सकता है? यह अटैक भी थो सकता है? मेजर बल्वन, एक्सिडेंट और हमले की जोट में फर्क होता है और मेडिकल रिपोर्ट के मताबिक इनका एक्सिडेंट ही हुआ है हुआ हुआ हाह भीज एक танए हुआ है तब ढॅआ है प्लाग, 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 प्लाग की अगा हुआ है यह यहां क्या कर रहा है बोल गोगा भाये खुश खबरी हाजी की फाइल का पता चल गया है वो फाइल हम सब के लिए बारूद बन सकती थी इसकी चिंगारियों से चीप मिनिस्टर की धज्जियां तोड़ सकती है साथ साथ हमारी प्लैनिंग की भी वो फाइल है कहाँ मेजर बलवंद के पास मेजर बलवंद के पास फिर देर किस बात की है भाई उसके बंगले पर बहुत टाइट सिक्यूरिटी है किसी भी आदमी के लिए वहां तक पहुचना बहुत मुश्किल है चोटे ये काम आदमी के लिए मुश्किल हो सकता तेरे जैसे चलावा के लिए नहीं जो कोई भी रूप थर सकता है और फिर तुम मेरा भाई है समझ लो भाई वाईल हाथ में आई ये ये आपसलूटली फाई मिस्टर महादेव हिंदुस्तान से क्या ख़बर लायो महादेव जगराय तुमाहे लिए बहुत ही खास ख़बर आया हूँ लेकिन इस बार सरकार ने ठान के वहाँ के लोग आतंगवास से उप चुके है वहाँ के लोग वही करेंगे जो हम चाहेंगे को कि पुरे कश्मीर में हमारे आद्म ने अपना जाल फेला रखा ठीक है एलेक्शन से पहले वहाँ तमाही मचा देगे किसे के चुर्णत भी नहीं होगे कि अपने कर्शे बाहर भी निकार सके ये क्या है हमारी सरकार का प्लाण जेनरल वाली है इस बार हमारी सरकार ने पक्का फैसला कर लिया है कि काश्मीर में हला चाहे कुछ भी हो इलेक्शन जरूर होंगी मिलिटरी की तरफ से इस सिलसले में क्या तैयारी है सर हम पुरी तरह से तैयार हैं हमने वहां के ऐसे तमाम लोगों की खुपिया रिपोर्ट तैयार कर ली हैं जिन पर आतंगवादी होने का या उनका मददकार होने का जरा भी शक है ये रही लिए लेकिन अब तक इन लोगों को गिरफ़तार क्यों नहीं किया गया सर उन्हें गिरफ़तार किया जाये लेकिन इलेक्शन से ठीक एक रात पहले ताके दुश्मन को कोई और साजिश रचाने का मौका ही ना मिले लगता है इस बार हम अपने उदेश में पूरी तरह सफल होंगे शाबाश महादेव मैं जितना समझता था तू तो उससे भी ज्यादा शातर निकला ये तूने बहुत अच्छा काम किया है वो तो सब ठीक है चकराच लेकिन मेरा काम अभी तक नहीं हुआ है जो फाइल मेरे खिलाफ त्यार की गई है वो मुझे अभी तक नहीं मिली है इसलिए मजबूर है मुझे हाजी को जिंदा रखना पड़ रहा है तो फिकर मत कर वो फाइल तुझे मिल जाएगी मालेश तेल मालेश सर जो तेरा चकराए या दिल दूब जाए आजा प्यारे पास हमारे काहे घबराए हुसेन तु कुछ बने ना बने पर हमरी खोपडियामा तेल मालेश कर-कर-कर कर-कर तबल्ची जरूर बन जाएगा और नहीं तो क्या तेल मालेश कर-कर के आदमी तबल्ची ही तो बनता है धैंटरन इह का है अमूल मसका जो काम नहीं किसी के बसका वो काम कड़े अमूल मसका ठोडा खाईए थोड़ा लगाईए का करतो मसका लगा रहा ओnt अरे बुडबक इह तो पाओमा लगा थैंपहीं तो लगा रहा हूं अरे हमार मतलब है बार रोठी मा आपके पाउमीत हम सबकी रोठी है भाईया बाईया चरूर दाल में कुछ काला है पुरी डाल ही काली है अट बीरू इही मस्का पॉलिस किसलिए अरे भाईया सुना है मस्के में बढ़ा जादी। फोर पुलीस को लगाता है पुलीस अदहों मतलब करने का चक्रमा है तुमको नहीं चाचाक नदलाल शर्मा नदलाल सर्मा ये कौन है अरे वही जिसके हर शहर में बंगले ये शहर शहर में कार खाने करण खाने जो लख पती नहीं करण बदी अरे तुआर चाचा ससुरा है कहां अरे अरे वानीता लगता है बात बन गई बात तो बन नहीं थी जिस प्यार की ताकते तुम्हें हासल कर लिया वह बाप का अश्रवात तो हासल करी लेगा ना डाड़ी अरे हम अकबर है इका भाप करते हैं अरे बाड में गया ही ड्रामा अब मौर बर्दास नहीं कर सकता तुम कौन हो आरे हम अकबर है इका भाई है चोर चोर मुझे ने भाई है आरे खबरदार एस्पी साहब हमका चोर कहा तो तुम कुछ बोलते क्यों नहीं कह दो कि यह सब जूट है अरे यह क्या बोलेगा इसकी तस्वीर तो हाल पुलीस ठाने में चीक चीक कर यह कर रही है यह जोर है जोर है अरे चुपकर तू तेरी बात यह क्या सुनेगी तू मेरी बात सो और तुम दोनों एक पुलीस ओफिसर को फ्रॉड करने के जुरम में सीजे हमारात में जाओ गया कत्तार आज तक तू हमका धोका देता रहा और हम तोरी मह बत्मा इतने अंदे हो गए कभी सोचा तक नहीं कि यह बैसा यह तोफे तू चोरी करकर लावत है लेकिन आज हम तोरे आसी रूप को देख लिए बोल काय हमका धोके में रखा अरे कहा कुना किया था हमने हम खुद अनपड़ रहें पर तो है पड़ाया इस कुल मा बस हमरी इतनी पैचान थी कि हम तो आर खाने का डपा पहुंचाते थे हम तो हर मुदेखें लेकिन किताबों का मुझा भी ना ही देगा अरे आस्तब हम ठीक से बोला भी ना ही सीखें और तु आप टू इसफ़का इसला दिया अंपने साथ साथ हम का में चौर थालित कर दिया अरे लोग कहेंगे एक मुसलमान ने एक हिंदू को चौर बुना दिया चाहे तो मेरी जान लेले मगर ऐसी बात मत कर न कि हरे अकबर मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि हम दोनों में कोई फरक है तो चोर है दूसरों के खून पसी ने कमाई हडपने वाला चोर दूसरों के रोड़ी छिनने वाला चोर दूसरों के मैनत मत दूरे के पैसे से आश करने वाला चोर हाँ मैं चोर हूं लेकिन चोरी मैं मैंने इसलिए नहीं की कि मैं मैंनत से जीत चुराता था या एक्स करना चाहता था तुझे याद है जब ताला बनाने वाली फैक्टरी में मुझे नई नई नौकरी मेनी थी उसी दोरान दपा पहुचाने वालों की आठ तिन की हाठ ताल को गई और हुसेन हुसेन अचानक बिमार पड़ गया था डॉक्टरों ने चार हजार की दवाईया लिखी थी सबके घर में चार रुपए भी नहीं थे लगने सेट के आगे अडवांस के लिए हाथ मेला है गिर गिर आया लेकिन उसने एक पैसा भी नहीं दिया तब पहली बार पहली बार उसी की फैक्टरी में मैंने चोरी की थी हाँ लेकिन मैंने इसे कभी जुड़ नहीं माना अपने छोटे भाई की जान बजाने के लिए मैं किसी का खुन तक कर सकता था मगर आज हाज मेरे किये की सजा तुझे भुगतनी पड़ रही है इस बात का मुझे बेहत अफसोस है अकपर मैं तेरा गुनेगार हूँ तेरा मुझरम हूँ मैं होसा के तु मुझे बाफ कर देदा पीरू मेरे भाई तु इतना सब कुछ कर गया अर हमका पता भीनेचला के अगर तु हम नजर पिरा लेगा出来 हमारं खुदा हमसे नजर पिरा लेगा हुआ अपका मात करते हमका माप करते मेरे भाई के लौक संदु कहता हूं आकपर… कभी चोरी नहीं करगा कभी नहीं होलतर साहिब आपको नाठक कंप्री में काम करते हैं क्या हुआ अब मेराथी बोलत बोलत पंजावी बोलने लगे पंजावी बोलने लगे आयो ये रभाः अरी मुच्छी लगलिये का अब मैं इस जेल में पिछले आठ तुनों में असी बदमाश्यों ने मेनी मुझ्छ कितने की कोशिज की है अब या तोना अपनी ट्रांस्वर करवा लूँगा या फिर अपनी मुच्छ हमड़ वालूँगा समझे मुट्यों लेकर हो मराथी अरे यार मैं असी बात किया चुका हूँ वो मराथी मैं नहीं हूँ वो मेरा पाई है पाई भाई मेरे पापाजी बहुत बड़े ट्रेवल एजेंट थे इस शेहर में जाते थे वहीं की जानी पिटाते थे आज नतीजा में बुगतना पड़ रहा है इस तुम्हें क्या इन बातों से तुम्हारा बनवास खतम हो गया है मुडयो जाओ तुम्हारी किसी ने जबानत करा दी है जाओ जबानत हो गई पाबजी मरवाता है न आज ए जून तीन ठंड़ लाना में फड़ाबाट आज बात करता है मैं तो सब मिलता है लेकिन जो बुरा टाइम मिलता है न वो इच रेल फ्रेंड होता है क्या बुलता मैं यहाँ पिंटु भाई पिंटु भाई तुम्हारा शिस्टर अंदर से दर्मादा बंद किया लाए खोलता नहीं नहीं नो यह नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता शिस्टर दैना दैना दर्मादा खोलो शिस्टर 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 लुदॉदाए आपको मिम साथ, अरही को एडा शाथ है किया? औरी ब्रदे शाथ मुझे वाधिय आधियो इससे बाता है अपिको कुछ existential look तेरी तौ इसे मासभाड़ियो ब्रदे लेकिन मिमसाथ वो आपको इसको प्यार में फजाया मुखाला किया शाधी पन्नी बनाया इसका गंदा गंदा फोटो निकाला वो और अभी हम प्रणा सिस्टर को ब्लेक मेल करता हूँ का नाम है उका गोगा वह बहुत ही कमीन आदमी है पिंटो भाई पिरू दियाना को तो हमने बचा लिया मगर उस सैतान के चक्करमा आकर कितनी लड़कियों ने इज़्जत के खातिर अपनी जान दे दियोगी अब उस सिलसिला बंद होना चाहिए अरे डियाना तो यह पता है आप उस फोटो वाना ही रहेंगे हम चोरी करेंगे कल तक तो यह मेरे लिए बाया हाथ का खेल था लेकिन अब नहीं अब काई नहीं तेरे सर की कसम जो खाई है मैंने बीरू ड्याना हमरी आरती जैसन बहान है और एक बहान की इज़त खातर तो यह हम कसम से आजात करते हैं नहीं वो बहुत डेंजर आती है उसके घर में अंदर बाहर बहुत सिक्यूरिटी है उसके घर में चोरी करना इंपॉसिबल है नहीं आप लोग हमारे वास्ते अपनी चान मसीबत में मठ डालो ब्रादर कहतो तो हमरी हाथ में राखी पान चूड़ी नहीं पैना कसम है अल्ला की बान पर से भाई की चान कुर्बान हो जाए तो वो सहीत कलवाता है रोज आठ बचे को कमीन बाहर निकलता है ओके मिस्टर विष्वास आठ बच गया मेरे डिनर का टाइम हो गया यूनो वी आमी पीपल वक के बड़े पावंध होते लेकर हम से बिया वालों का को वक्कु नहीं होता है कब किस वक्या करेंगे बाह यालों का का दार YEAH कर दो समय करले झाल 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 क्ष़ जुर। खुब खुब मत खुब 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 ऑुब करिए टुज है पहले हैं गूज है अ करिए सबसने घार प्रट मैंशी बश्राइब मैं युण है जब भी जब रहले है अ जब एग युण है जे करिए जब एगार मैं अ अ पूदियो कार इग जर अ कि अचादा प्रॉप्सराट जो भाई जचा है अँचे जफ़्सरा अज़्सरा वे लिए बीर उचर! बीर उचर! हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है चाल पर तूसा अच्छा रहाई, किुछी कह रही, पीरो, हम कहते हैं तू पहले जा आए अपर मेरे गालों तू जा पीरो, तू जा ना मुहाँ कि दिए साफ कु़िए अबुबू आप एफ ए वेवाव साफ एफ एफ कि लिए एफ हुई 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 हाँ टबड़ तर फिए रहाँ एहाँ हाँ पुण कि और लिफ धरताग करें की बडनों से जब सकता कोुएती कि अ ए उन्या करो उन्या क workflows acceptable कि व focused, भाक säकता है । खल्जला करें य हो जर स fortunately झेडर works… अई रहार फजस सकाराइन! हाँ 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 हेलो पिंटो यार पिंटो जल्दी से गराज से भाग जा क्यों आरे अकबर और वीरू जेल से फरार हो गए है हरामजादे बाहाँ हाँ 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 कि दढ़की जब मौत आती है तो वो शेहर की तरह भागता है तु भाग लेकिन आमारे धंदे के अंदर जब तुम जैसे की मौत आती है तो वो दुश्मन से बच कर भागता है लेकिन अपनों के हातों लेकिन आती है हलो पुलस्थिशन झाल झाल इस सबरमा या तो उस लोहे में मिलावट है जिससे जेल की सलाखे बनती है या फिर मिलावट है हमारे पुलिस डिपार्टमेंट में वना कोई वज़े नहीं हो सकती कि इतनी सेकुर्टी होने के बावजूद वीरु और रखबर जैसे खतरनाक मुझरिम जेल तोरू कर भाग ज को जो है और पूंटियो खूर के खुदे हम कानून के हाथ लंबे हैं सर और पांव जोटे मुझरमों की निशान बिलते हैं लेकिन मुझरम नहीं मिलते हैं इस पर मुझरम भी मिलेंगे पूरे शहर में नाका बंदी कर दी गई है और कोई ऐसी जैगे नहीं है जहां मुझरम कानून की नज़र से बच सकें वीरू प्यार की आखरी मंजल क्या है तलाक क्या है लेकिन उसके लिए पहले शादी करने पड़ती है तो बताओ ना वीरू हम शादी कब कर रहे हैं जब प्यार से मन भराएगा तब तब के बाद मक्कार अब क्या चुराने आयों तुम सब कुछ तर चुरा चुके मेरी नीद मेरे चैन मेरे सुक मेरे महाब्बत हा नीता मैं मानता हूँ कि मैं तुम्हारा कुनिकार हूँ तुम्हारा मुझरम हूँ मैंने तुमसे छुपाया कि मैं चौर हूँ मैं तुम्हें बताना चाहता था लेकिन लेकिन मैं टर गया टर गया कि कहीं तुम्हें खोना दू कि इसके लिए मुझे जो चाहिज सजा दो अनीता तुम सिर्फ इस चोर ही नहीं खुनी हो कातिल हो देश द्रोई नहीं है हम तो किसी की मदद करने गए ते अस्ताजिस का सिकार हो गए तुम क्या समझते हो मैं तुम्हारी कहानी पर यकीन कर लूगी हम जानत है आज हमरी बात पर को यकीन नहीं करेगा अगर तो हे हमरी आवाज मा हमरी आखों मा सच्चा ही नजर नहीं आता है तो पुला लो अपने पिता को कर तो हमका पुलीस के हवाले लग जाले दो आपका पासी अरिज खोलो बिटी जर्वाचा खोलो यह बदी तुम चलाई क्यों थी वो डाडी में कौक्रो से डर गई थी न इसलिए अच्छासर जो जो जा जो जा जो चीके डाडी गुद नाइट गुद नाइट बडएट तेरो अलता और दिखिए लग्लाइब शुकर है रभ जलती से लाओ विश्णू का है साहब अरे ये क्या है मेरी टेबल पर नास्ता क्यों नहीं आ रहा बिटिया रानी के नास्ता दे ही रहना है बीच में आपको भी दे देगे नांसेंस ये बीच क्या होता है का बताई साहब एक थाल के अब बिटिया रानी तो अकेले हैं बेवकूफ तो क्या उस पर जिन भूत चड़ गया है जो इतना खाएगी भगवान न करें बिटिया रानी के जिन भूत लग जाए आप नजर न लगाए बिटिया रानी बहुत दिन के बाद पेट भर खाय रही है आप तो रोजी खाते हैं थोड़ा सबर कर लीजिए ऐसा लगता है कि वीरू के प्यार का बुखार उतर गया है चान्द ये निकला थोड़ा थोड़ा दिल ये मचला थोड़ा थोड़ा अपेले नहीं हम तुम यहा ये तो सोचो जरा चान्द ये निकला थोड़ा थोड़ा दिल ये मचला थोड़ा थोड़ा वेटी दर्माजे खोलो वेटी वेटी ये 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 आवाथ है राड़ी ये तुम्हारे कमरेशी आवाजी आ रहा है थी आवाजी कौन्सी आवाज है राड़ी कोई मरदानी से आवाज थि मरदानी से आवाज आई ावाज ये ये वह रराड़ों पर दो घ्राराभ है थीक हों बयाँ अपने अपी ठीक हों गlori अप थीक हों गाँ तु अपर अब ये ये आ राड़ी खेज को नहीं अलोगे ये आए आ ये कि ये वो flippedonstraat थो आप टाइम रहे है डादी बिटिया पे काहे सकर रहे हो तु उल्लू तु पाजी तु भूढ़ा तु खूसट तु अब जाके सोजा अरे सोजा ना शुबरात्री इस रात के लाखों है पल चाहत में तु इनको बदल नाजुक बड़ी है ये उमर शाएं से भी लगता है घर दिल न जलाओ पास आओ बरना मैं तो जानम अचा दूंगा शोख चांद ये निकला थोड़ा थोड़ा दिल ये मचला थोड़ा थोड़ा अकेले नहीं हम तुम यहां ये तो सोचो जरा ओ चांद ये निकला थोड़ा थोड़ा दिल ये मचला थोड़ा थोड़ा अब क्या हुआ डाडी कोई है इस कमरे में कोई है मैंने अपने कानों से सुना है कोई शोर मचाने की धमकी दिरा है अहां दे तो रहा था इसे मैंने उसका मुह बन कर दिया कौन था? कौन था? कौन था? था नहीं आप पी है रेडियो मैं बीबीसी सुन रही थी आप पी सुनिये वाकिंग टॉकिंग हसिंग रोइंग फालिंग हम्ती डंपी यू आर हैंसम शकल बनाएं तिर क्यों जैसे मंकी ओ मैन गोरे लोगों जैसे हो जाओ कुछ क्रेजी वीकर देखो साथ हमारे तर्रा येंग रिजी चीर्स शुबराटी शुबराटी पंडित बुला शादी रचा जीने का फिर आये मजा पंडित बुला शादी रचा जीने का फिर रहे मजा वाहों की तू टोली मिया फिर देखने होता है क्या जो भी है करना जल्दी करना वरना अब तो हम भी मचा दूंगा सोर जान ये निकला थोड़ा थोड़ा दिली ये मचला थोड़ा थोड़ा जान ये निकला थोड़ा थोड़ा दिली ये मचला थोड़ा थोड़ा से मिस्टर वर्मा, एक व्रमा एक वकत था कि हमारी पुलिस के तुलना, इस काट अन्ट यार्ड की पुलिसUSE की जाती थी अब व वक्त दूर रहीं कि हमारी पुलिस की तुलना रेलवे यार्ड से की जाए सर लेकिन mencion कहा गया तुम्हारा वो दावा जब तुमने कहा था कि मैं उसे जमीन से खोट के निकाल लूँगा सर, मुझे ऐसा लगता है कि हमारे पुलीस डिपार्टमेंट में से ही कोई ऐस आफिसर है जिसने उन मुझरमों को पना दे रखी है वाट? अकपर भाई तुम लोगों का जाना जरूरी है तुम लोग अच्छी तरह जानते हो पहार पुलीस का जाल पहला वाँ है आम जानत है मगर उस दुस्मनों को हम जादा दे राजाद नाए छोड़ सकते हमका जाना ही होगा भेना मगर कहा ढूंडोगे उन्हें हम यह तो नहीं जानते कि हमारी मन्जिल कौन सी है लेकिन इतना जरूर जानते हैं कि उस तक पहुचने की सीड़ी हम जरूर ढूंड लेंगे मैं तुमारा इंतिजार करूंगी अल्द बेस्ट वीरू ये मौसम है रंग विरंगा ये मौसम है रंग विरंगा करूंगी जब के जंगा आगे नहीं छोड़ोंगी तुझको लोंगी प्यार का पंगा अकवब कि लुऑ लागत फुलवा कर जरूरी काम सही त्यौली है इसाइड फुलव joue पहल पुलोंग्य है फुलवwn कर पहिए बथका है अकवड तू जल्दे चल में पताती हों का अब आधे तू चलता संसाही चल्पी recht इसलाम साइब इसलाम शाप ये तो भी दोनों बदमाश रखते हैं अलो चुर्दो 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 ये क्या क्या तुम्हे जानती हो सारे शेहर की पुलीस इन दोनों बदमाशों को ढूट रही है और ये मेरी गर में वो आई सी अब समझ में आया कि वो बंद रेडियो से गाना कैसे बज़ रहा था दो दो मस्तंडो को नाश्टा तू अकेली कैसे कर रही थी इडियट अगर ये दोनों मेरे ही घर में पखने जाते तो उनको चुपाने के जुर्म में मुझे भी जेल के हवा खानी बढ़ती अच्छा तो यह भी बताया होगा के असली मुझरम कान है नहीं वो पता करना तो आपका काम है अब तु मुझे बताओ के वो दोनों भाग कर गए कहां नहीं बताती देखो बिठी बताओ के वो कहां गए है इससे तेरे बाप को पर्मोशन मिल सकता है बता दूँ बता दूँ डैडी वो दोनों ना भुलवा के साथ गए है पिर इस अब का हुआ बेटा देश के खिलाफ एक बहुत बड़ी साज़िश है जिसके सबूत भाईजान के हाथ लग चुके थे उन्होंने ये सबूत एक फाइल बनवा कर बलवन के घर रख छोड़ी थी उन बदमाशों ने वो फाइल हासिल कर ली और भाईजान को माई आजी बाबा की मौत के जिम्मेदार हम है हा माई उस फाइल की चोरी हमसे करवाई गई थी और उच चोरी हमने कम समझकर किये हम कसम खाकर कहते हैं माई आजी बाबा की कुरपानी जाया नहीं जाएगी हा माई उगदार कहीं भी हो हम उगाना ही चोड़ेंगे हिंदुस्तानी सरकार ने अमेरिका और फ्रैंस के राज़दूतों को आखिर कश्मीर में आने की इजाज़त देई दी ताकि दुनिया को यह तसली दे सके के कश्मीर में इलेक्शन वहां के लोगों पर थोपा नहीं जा रहा है बलकि कश्मीर के लोग खुद इलेक्शन चाहते हैं अगर उन राज़दूतों को उच्छो जाए तो तो पुरी दुनिया के सामने हिंदोस्तान की नाग कर चाहिए वहां की स्क्योटी का पर्दा फास हो जाए तो मजबूरन हिंदोस्तानी सरकार को इलेक्शन रुकवाने पड़ेगे कौन है तो कश्मीरी कश्मीर की दर है हिंदोस्तान में ये बात तुम को किस ने बताया अब्बू ने वेरी गड़ अब्बू नहीं यूंआ हो यूंग मैं टूं क्या ख़ता है पहले मेरा अउस बोर्टा साहब पूरी दुनिया के लोग यहां आतेते साहब हमारा अउस बोर्टा पर वंक्ना साहब आज सब परवाद हो चुकत है साहब इसने ख़टम कि यह साहब किस ने ख़टम किया अरे बोलना, बोलता क्यों नहीं पूरत बहुत बहुत Okay करना को तुम लोगों को हिंदियन आर्मी, I mean हिंदुस्थानी फोजों से कोई शिखायत है? कोई हिलेगा नहीं अब बिचला से, don't move, कोई हिलेगा नहीं आज के मुख्यों समचार, आतंग वादियों ने विदेश से आय हुए राजदूतों का आज कश्मीर में अपरण कर लिया इन हालात में कश्मीर में इलेक्शन करवाई जाया नहीं, इस मुद्दे पर चर्चा करने के लिए ग्रह मंत्री ने कल सभी दलों की आपाद बैठक बुलाई है अमेरिका फिर हम पर डबोर डालेगा, हम अविश्वात प्रस्ताव लाएंगे आपने और आपकी सरकार ने काश्मीर के मामले को एक मजाख बना दिया है एक अकेला अतंगवादी पुरी स्क्योर्टी की धज्जे उड़ाके विदेशी राजदूतों को किर्नेप करके ले गया क्या इसी स्क्योर्टी के दम पर हम काश्मीर में एलेक्शन कराने जा रहे हैं हाँ इतने शर्म नाका हादसे के बाद आपको इस्तिफा देना चाहिए शांत हो जाएं आप लोग शांत हो जाएं अगर ये मस्ला महज मेरे स्तिफा देने से हल होता है तो मैं इसी वक्त अपना स्तिफा देने को तयार हूँ लेकिन ये वक्त आपस में किश्ण उच्छालने और इल्जामात लगाने का नहीं है बलके हमें अपने सब भेद्भा बुलाकर एक हो जाना चाहिए मजबूत हो जाना चाहिए क्योंकि हमारा दुश्मन अपनी किनोने चाल चल कर हमें धर्न मजब जात पात प्रांत और भाशा के नाम पर लड़ाना चाहता है हमारे मुल्क के टुक्ले कर देना चाहता है क्योंकि वो हमारे अवाम को नहीं जानता हमारी जन्ता को नहीं जानता और शायद वो ये भी नहीं जानता कि मुथरा में जिस जम्ना के पानी को एक हिंदू अपने किशन भगवान पचड़ाता है जामा मस्जिद में हमारे मुसल्मान भाई उसी जम्ना के पानी से वजू करके नमाज पढ़ते हैं अपने अल्ला को याद करते हैं क्या ये एक्ता ये जजबा ये प्यार हमारा दुश्मन मिटाने में काम्याब हो सकता है नहीं हरकिस नहीं इतिहास गवाह है हिंदूस्तानी दुनिया की बड़ी से बड़ी ताकत के सामने कटा है जुका नहीं ये हिंदूस्तान अहिंसा के सामने जुका है हिंसा के नहीं दोस्ती के सामने जुका है दुश्मनी के नहीं प्यार के सामने जुका है तलवार के नहीं कि अच्छ कि अच्छ कि अच्छ कि अच्छ कि जनाव आखिर यह आतंकवादी चाहते क्या है भाई वो हमारे एक मंतरी के साथ अमरीका में मीटिंग चाहते है अमरीका में हाँ और वो मंतरी जी है महादेव जी उसे क्यों अरे वो शायद इसलिए कि अतंकवाद के खिलाफ आवाद बुलंद करने में आप हमेशा सबसे आगे रहे हैं और हमारे पास सिर्फ तीन दिन है र लेकिन मैं मादेव जी ये सारे केविनेट का फैसला है आपको जाना ही होगा हम जाता रहे हैं जगराज को लान है क्या कैसे कॉफरन्स नीचे रखा हो रहने खोलो अ मिस्टर ओफिसर ये तो डेड़ बॉडिज है आम सॉरी डॉक्टर रद अलर्ट है ये चेक करना जरूरी है या है ये पेवर्स प्लीज थैंक्यू नीचे रखो खोलो इन्हें जाने दो अफिसर इतने टाइट सेकुरिटी क्यों है हमें खबर मिली है कि एक टेररिस राज़ दूतों को लेकर कश्मीर से गाइफ हो गया है पता नहीं कहां और कैसे पहुंच जाए एक बना डॉक्तर इन सेटिफिकेट्स को अपने साथ रखिए ताके रास्ते में कु तक्लीफ ना हूँ जाए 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 एले फ्क्राइब पैसमें पाइजित इसम्टफब्र गजाए एलो धेल्था फोर्स वेन इसका इस कलियर हंचका आचुका एंदुस्तान है क्या जो फॉरेन में से श्किटनेप हुए हैं वो भी जगराज नहीं किया है ओ आज सी जगराज के ग्रूप में शामील होकर मैंने उन सारे लोगों की तस्वीरे एक माइक्रो फिल्म के शकल में ले लिए उन सबूतों को लेकर मैं हिंदुस्तान आ चुका हूँ कि कल ठीक, 4 बजे मैं आपको कंट्री क्लब में मिलूंगा ओम नमस्शुवाय ॉम नमस्शुवाए б कि अपने पापों का प्राश्चित नहीं करोगी शनी देरता बड़े दयालू है इनके सामने अपने सारे पाप सुिकार कर लो ये तुम्हें शमा कर देंगे लेकिन मैंने ऐसा कोई पाप ने किया है क्या तुमने डाइना बनकर अकबर और वीरो को नहीं फसाया आपको किसे मालूम किदर कुछ आदा है हमालदार साहिब वो वो क्या वो वो क्या अमरे ठान तुझा आईला जब देखो तब भात दाईच रहता है तेरे को तो उलिम्पिक का रेस में भेजना पड़ेंगा रे आपका जानने धावालदार साहिप नहीं तो वह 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 अबे अबे आपको तो तेरे को छोड़ देगा लेकिन वह जोड़ा भाई तेरे को नहीं सोड़ने वाली है रे गोरी कौन है वो आदमी दिस्टे हमें पसाया गोरी प्लीज बोल बहन बोल बड़ी मुश्किल से तोहार पास हम पहुच पाए है गोरी गोरी तुझे तेरे शनी बगवान की कसम बोल गोरी बोल को गा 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 जा बजे गंट्री क्लब कर अँ़ आँ तेर। तेरा नाम लूँगा दिल ठाम लूँगा तेरा नाम लूँगा हलो हलो दिल थाम लोगा हलो हलो मैं एकरार करूँगा हलो हलो तुद से प्यार करूँगा हलो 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 Punch बाहे थाम ले तू, दिल से काम ले तू, अरी बाहे थाम ले तू, दिल से काम ले तू, आखे चार कर तू, दुच से प्यार कर तू मैं प्यार का हूँ आशिक जल्वों का हूँ पुझारी चाहो जिसे मैं दिल दू कर लो किसे सयारी इस पल तो मैं यह जानू तू ही लगे हैं प्यारी चाने चाने मन तू दिल की आरिशू है तू है मेरे मुहबद दिन तेरे एक पल भी मिलती नहीं है राहत धड़ती तू मेरे दिल में धड़कन की क्या दरूरत जाने जाने मन आए तेरा नाम लूँगा तिल थाम लूँगा आखे चार कर दू मुखने म्यारे करनो हलो हलो! मेरी खुशी का साहिल तेरी वफा की साई बाहू से तेरी भड़कर मन्जिल न कोई भाई काँखों में तेरी मैंने दोनों जहान पाई जाने जो जोने मुल मुझे पे यकीन इतना करती है क्यों तिवानी आवारा हूँ मैं बादल मौजों की हूँ रवानी जब तक हसी है मौसम है प्यार की कहानी जाने जाने मन तेरा नाम लूँगी हलो हलो दिल ठाम लूँगी हलो हलो आखे चार करतू हलो हलो मैं मुझे प्यार करतू हलो हलो भूब करतू हलो हलो है भूब करतू हलो है लो ह stesso है है जदाधवब तेका को चाधवब तेका करतू है जद़ ननननन टो आषक है थज़ी butt है मोभबंषभर ग nebenatta करतू है करे. पर आथ यूर्थ भारति總ो पर डुञे है पार बिने बाभू, बिने बाभू, तुम हम अकपर, वो बीरू तुम दो बेगुरा हो का, तो ये बात, वो माइक्रोफिल्म सावित कर सकता, जाओ, उसा किसी भी कीमात पर हासिल कर रहा है कर सकता बात, तुम है कर सकता हासि हजो कीमात का जाओ pal रहा है कर सकता है प्विल्म अखशना आ रहा है झुक दजना, यह दो हुआत अुट झाल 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 पार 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 अज़ा बस पस एक मिनाट नाउट सोबार है एच पी साब ये तो उपर वाले का शुक्र है कि गोली सीने पर न लग पर कर बाज उपर लगी है वरना जान का खत्रा हो सकता था अब आप आराम कीजिए थैंक यू डॉक्टर इस्पेक्टर सार इस शेहर के सारे रास्ते ब्लॉक कर दो और हर गाड़ी की तलाशी लो कमिशनर साब के हत्यारे अभी तक इस शेहर को छोड़ कर बाहर नहीं गए होंगे कमिशनर साब को मार कर ये लोग इस शेहर में लो एंड और्डर की प्राबलम क्रियेट करना चाहते हैं जाओ मेरी चिंता मत करो मैं अपनी इफाज़त खुद कर लूँगा तुम जाओ और हाँ इस्पेक्टर मेरे बंगले पर भी सिकेरियोटी बढ़ा दो ताकि वीरो और अक्बर मेरी बेटी को किड़नेप न कर सके और किसी ने सची कहा है कि जब चोर की मौत आती है तो वो पुलीस की तरफ भागता है अरी उबाद ना ही किसी ने चलाकी करने की कोशिश की तो गोली मार दूगा है मगर स्पी साब हम तो यह आपको यह देखने आया थे कि मैं जिन्दा हूं या मार गया हूं और अगर नहीं मारा तो मार दो हाँ ताके मेरी बेटी को फांस कर तुम दोनों मेरे ही बंगले पर एश कर चको अरे बीरू इस ससरे पुलीस वाले का भेजा तो चोर से भी कटिया है सर हम तो यह कहने आया थे कि हम दुनों बेग उना है अच्छा तो यह बात तुम लोगों ने पहले क्यों नहीं बताई है ससर जी अपने पहले कहने का मौका यह पाज़ी का? हाथ उपर! हाथ उपर! कि उस आतों ने मुझे भी क्या मेरी बेटी की तरह पागल समझ रख रहा है तोहार बेटी पागल है का तैस्छा यकीन कीजिए सर हम बेकजूर हैं हर मुज़रम यहीं कहता है हम सबूत भी लाएं है सर ये ये रही माइक्रोफिल्म की इस असुरी छोटी सी डिपिया मां देज के बड़े बड़े कंदार के फुटवा है इसे विने साब कमिश्टर साब को देना चाहते थे अब असली मुझरिम आपके हाथ में है अच्छा शाबाश हाँ अब ही पता चल जाएगा प्रोजेक्टर का फारण इंतजाम करो जाएगा इस सर्व इसका मतलब है विने को मेरे असली रूप का पता चल गया था और आज हम लोग उनको भी पता चल अरे बीरू तू तो चोड था तो हार ससुर्तों महाचोड निकला रहे और वो भी वर्दी वाला खाबरदार अब तुम लोग यहां से बचकर नहीं जा सकते कि अब आए कि अब कि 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 जगराज तुम यह चाहते हो कि काश्मीर में होने वाले एलेक्शन को मैं रखवा दो कि उसके काबिल तुझे हमने बनाया तुझे चीफ मिनिस्टर बनाने के लिए हमने बॉम ब्लास दंगे तक करवाए पर आज तू हमें अंके दिखा रहा है जगराज यह मत भूल कि तू एक मुच्री में है और मैं चीफ मिनिस्टर और अगर मैं चाहूं तो तुझे हाजी की फाइल इस फाइल को तो मैंने अपने हाथों से चला दिया था हरामजादे मेरे साथ धोका मुझे मालूम था कुट्टा जब पागल हो जाता है तो अपने पालने वाले को ही काटता है इसलिए मैंने उसका इंतजाम पहले से ही कर रखा था चीव मिनिस्टर साब टर्रिस्टों से कैसे बात करनी है इस स्ट्रेटिजी पर डिसकाशन करने के लिए हूं मिनिस्टर साब आपका इंतजार कर रहे हैं मुझे मेरी फाइल चाहिए फाइल तुम्हें जरूर मिलेगी लेकिन विदेश में हमारा आइग्रीमिंट साइन करने के बाद जगराज का प्लैन कभी फेल नहीं होता जुम्हें होता गुज सकते हैं तकाल फटेखए डिए हैं तारओी यहां उन्तलाओी अरॉप्टफफ़ो प्राओी नुए एलाओी हैं, पया उन्तलाओी है जुए उन्तलाओी है आर भी उन्तलाओी घरा आप शोन कर दो जाया अगुआ अगबर आज अगर तुरुक्या ना तो यह दुल्या करेगी कि हिंदू ना यह मुशलात को तेश बचाने का मौकल ही दिया रहा है विरू वाई रपातु जए अमेरिका ताउ मार कुछ ते गोस्ट बाता कमीने, तेरा तोस कहाने और भाइट कहाने बाल बाल वरना से जजान से मार दाने गे नाई बॉक्सिंग, कुष्टी, कराटे बहुत ही भयानक खेल हैं हाथ प्या तूट सकते हैं क्यों न हम क्रिकेट का खेल खेलें गुड आइडिया वेरी गुड आइडिया इस खेल के अंदर कोई खत्रा भी नहीं बड़ा असान सा गेम है हमारे आदमियों के साथ तुम अपनी पैटिंग तो कर चुके हो अब जरा विल्डिंग भी कर लो चला क्रिकेट खेलते हैं कर फ्रिकेट राज़ तुम पना एड़ा येड येडिया विल्डिंग कर दिल्डिंग खिल्डिंग मुड खवर कर कर लो हुआ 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 है का हुआ बजेंगे दादा हम पोचा था का हुआ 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 हु कि एक इच्छत के नीचे प्यार का मंदिर और मस्चिद बनाने वाले देख देख अपने भाई का अंजम अगर फाइल लेकर एरपोर्ट नहीं पहुँचा तो इनसानियत की छट के नीचे नफरत के बारूद का वो धामा का करूँगा के पूरा मुल्क का बुठेगा ग्राज सदियों पहले इमाम हुसेन इमान की रहा पर कुरपानी दी थी और आज हमरे नन्ने हुसेन ने प्यार की रहा पर अपनी चान दे दी हमें कसम है इस हुसेन की जब तक भाई भाई को चुदा करने वाले तो हार जैसे देश के गद्दार को मिटा नहीं दूँगा तब तक रोटी का हर निवाला हमें हराम है बंदा इसको एए खुलो इसे इतना रुपया इतना रुपया तो पर जर्मेंट के पास भी नहीं होगा वर्मा तूने अपनी वर्थी बेच कर हमको खरीद लिया है बाँ चितना रुपया अपनी जेबो में भड़ सकता है भड़ ले अचा यह यह साले भाइमान सरकारी दरजी कपड़ा भी खा जाते कितनी छोटी छोटी जेबे बनाते अरे साले तेरा बस चले ना तो तू अपनी बेटी के कपड़े उतरवाके उसकी बिजबे बनाले सबान बाद चलती है तेरी, बोलने जितना बोलना है, लेकिन पहले मैं इससे निपटूँ, बाद मैं तुस्से निपटूँगा मैं मादेव, इसमें से एक पूरा बैक तेरा है, उठा ले पूरा बैक? लेकिन मुझे तो सर्फ इतना ही बस बहुत इस बैचारे ने तो पापू की खादी बेश दी, क्या उसकी कीमत एक बैक भी नहीं? मादेव, वहाँ, उठा ले नहीं, मुझे ये पैसे नहीं चाहिए, फाइल चाहिए, फाइल वैसे भी इन दिनों सीबियाई और इंकम टेक्स वालों ने, हम नेताओं की नीदे हराम कर रखी हैं, इतने सारे पैसे रखूंगा कहाँ? वहीं, जा इस देश के बड़े-बड़े स्मगलर्स, किलर्स और तेरे जैसे नेताओं ने रख्खे वो गोरे लोग काले धन को इतनी हिफाज़त से रखते हैं, इसलिए तो हिंदुस्तान का इतना पैसा उनके पास रखा है, अगर वो सारा रुपया हिंदुस्तान आ जाए, तो हिंदुस्तान दुनिया का सबसे अमीर मुल्क हो जाए लेकिन वर्मा और महादेव जैसे महान इंसानों के होते हुए, वो देन, बहाँ, कभी नहीं आ सकता गोगा, वदिन जरूर आएगा, वदिन जरूर आएगा, गोगा, बात लूट चुकिया तुम लोग इस देश को, जंता के गुष्से का चौला मुखी अब भट नहीं वाला है, जिसके लावे में तुम जैसे कतारों का नमो निशान तक मिख जाएगा, साला कड़का चोड, जगराच, आई देश वक्तों की तरह बाते कर रहा है, अगर उस मुस्मान का भी दिमाग खराब हो गया, और मेरी फाइल लेकर नहीं है तो, आएगा, जरूर आएगा, क्योंकि एक फाइल के लिए, वो अपने दोस्त और महभूबा की जान तो नहीं सकता, नहीं जगराच, वो फाइल लेकर नहीं, वो तेरी मौत लेकर आएगा, उस तरह सारे रिस्तों को देश के नाम कुर्बान कर दिया है जगराच, और जब एक मुसल्मान के दिल में, कुर्बानी का ज़्जबा जागता है ना जगराच, तो उसका पॉलादी सीना, दु सुतच सीजबी क्या है जगराच, जो इस देश के हिंदु मुसल्मानों को भाई-भाई की तरह नहीं रहने दूगा, हमसादे हिंदु होके मुसल्मान की दारीफ करता है सर है हिमाले जिसका सर है हिमाले जिसका दिल कंगा कि धारा है वो तेश तुम्हारा है वो तेश हमारा है आँखे जिसकी मंदिर मस्जिद दिल कुर दारा है वो तेश तुम्हारा है वो तेश हमारा है आँखे जिसकी मंदिर मस्जिद दिल कुर दारा है आँखे जिसकी मंदिर मस्जिद दिल कुर दारा है वो तेश तुम्हारा है वो तेश हमारा है आँखे जिसकी मंदिर मस्जिद दुम्हारा है आँखे जिसकी मंदिर मस्जिद दारा है वो तेश मत जलाओ गत्तार आंध्यों से इस देश को बचाओ जो बाटती है हमको दिवार वो गिराओ ख्वाजा के दल से उठो काशी से उठके आओ रामायन की अथा है इसकी मर्यादा का दर्पन इसा की सूले है इसकी मानवता का दर्शन नूर मुहम्मेद से है रोशन इनके घर का आंगन उठो हमारी धरती ने उठो हमारी धरती ने फिर हमें पुकारा है वो देश तुम्हारा है वो देश हमारा है आखे जिसकी मंदिर मस्जित दिल गुर द्वारा है वो देश तुम्हारा है वो देश हमारा है हातों में हात थामो फिर दिल से दिल मिलाओ भारत पुकारता है अपने कदम बढ़ाओ तकराओ जालिमों से अपना वचन निभाओ फिर राम बन के आओ रावन का सर जुकाओ रुख है इसका ताच में हैसा सच है गोतम जैसा देश दिल का रिष्टा इसका पावन संगर जैसा खुशी है इसकी दीवाली सी गम है मुहरम जैसा जहां अहिनसा से हिनसा का हो जहां अहिनसा से हिनसा का साहस हारा है वो देश तुम्हारा है वो देश हमारा है वो देश हमारा है वária कि अधिが कि रिजदाव और कि ठधे हैं वेलाई व tes रिव म зай tu । वेलाई!! वाँ। वी डिवस द॥ कि अज़ाए इस देश का हर नौजवान तुम दोनों की तरह ठान ले तो इस देश से पर कि इस जमीन से खटारों का नाम निशान मिचाएगा जाओ उनका दारों को छोड़ो माथ खःट अौ़ो अ। पक्रि में हम यूँ यूँ उनका्षबरों कि ममाएग स south दो धूँीज त decks sparkling वढ़ आएाँ!! थाँ थाँ! अाााा! आक्वार, आमें भाई, चल्दी आपर, चल्दी इसलो गुरा, अधिस्ट आक्वार, आक्वार, प्राम्न झाल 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 बाइ बाइ राइ वाहुई एाहुई ओोह०ई हुई अजए और लुई पया भुई इंदिया आख वेल डन बच्चो वेल डन आज तुम दुनों ने असाबत कर दिया कि धरम और मजभ दिलों को जोडते हैं तोडते नहीं और जब तक ये विश्वास काइम रहेगा हमारे इस देश को दुनिया की कोई भी टाकत तोड नहीं सकती भाई को भाई से जुदा नहीं कर सकती भीरू अबबड़ बेटा तुन्हें देश के गद्दारों को खतम करके अपनी पूरी कर ली अब ले ये ये कुछ खाना खाले बेटा नाही बजरंगी दादा इन पर हमारक नाही ये तो उनकी अमानत है जिनका हम खाना पोचाते है तुम बरोबर सांगता ये गहर कानूनी है हौलर साहिब आप ये जोदा बाई तु एकदम करा सांगती ये चलत मुझाफिर जैसा मरत तो है इच नहीं रे वह काम कीता है कमाल का इसको खाना खिलाओ हलाल का अरे होल्दर साहिब हाजब दोनों एक साथ वह आहो पाई-पाई आमको भी सौंज में आ गया है कि अगर पाई-पाई अलाग ह तो देश कमजोर होता है क्यों पाई आँ भाई पाबजी आदो अमे अश्ची उड़ी बबाबा बाबु मुशाय नोमोशकार रोशुकुला आँखे जिसकी मंदिर मस्जिद दिल कुरदारा है वो देश तुम्हारा है वो देश हमारा है आँखे जिसकी मंदिर मस्जिद दिल कुरदारा है वो देश तुम्हारा है वो देश हमारा है आँखे जिसकी मंदिर मस्जिद दुम्हारा है